अलो अपरिबड़ी, वेल्कम बैक तो चैनल, दोस्तोव आई पिल टीम एनालिसिस के सिरीज के इस वीडियो में हम बात करेंगे पंजाब और कोलकाता नाइट्राइडर यानि दो टीमे कवर करेंगे और हम बात करें कौन से player important होने वालों कौन से player को उपर हमारा ध्यान होना चाहिए कि उनको buy करना की नहीं करना है तो वीडियो काफी जादा important होने वाली आप सभी के लिए लास तक जो देंको सब्सक्राइब करकर रखो ताकि ऐसे profitable content आपको देखने को मिलते रहे देखते हैं कि कौन से प्लेयर को पर हमको trade करना है राइट तो सबसे पहले सुरू करते हैं पंजाब से तो मैं sort कर लेता हूँ पंजाब Kings के team और यहाँ पर मैं देखता हूँ ठीक है अब हम बात करेंगे कौन से प्लेयर हमारे लिए must peak है तो जो सबसे बाई कर सकते हूँ बाई करके रख लो टीम में open करते हूँ नजार आ जाएंगे और जबर जस्त लेफ्ट हैंड बैटसमें है और आपको profit देखर ही जाएंगे जहां तक मेरा मानना है तो मैं इनको as important pick रखूँगा बात करें चोड़ दो कगीशो रबाड़ा कगीशो रबाड़ा भी छोड़ दो क्योंकि अभी उनके बालिंग में उतनी सार प्रेंस नहीं रहे गई है और 59 का देखो अभी average है न हाला कि मैं यह बोलूँगा कि जो लोग थोड़ा सा रिस्क लेना चाहते हैं वो जरूर रबाड़ा को पर रिस्क ले सकते हैं लेकिन जाधा profit मोजर लगता है नहीं देखने को मिलेगा as compared to the players which are I'm talking about the important right जो player मैं important आपको बता रहा हूँ उनके comparison में सायद ही आपको यह player profit देते हैं नजर आ है बात करें रिसीधवन चोड़ दो राहूल चेहर चोड़ दो रहें और अगर आप यहां बाई करें तो all time high की बात करें 70 के आसपा से 60 की price पर 10 रुपे का margin आपको देखने को मिल सकता है कि यहां पर bowling पूरे कराते हो नजर आएंगे बैटिंग भी जवर्जस करते हैं लेकिन अब देखो बैटिंग का मैं बता रहा हूँ कि क्यों इनको chances का मैं क्यूंकि देखो बैटिंग में अल्रेडी सिकर धावन है और लियाम लिमी स्टोन है और सारुक खान है ऐसे player है जो कि साथी साथ सिकंदर रजा है जो कि काफी ज़्यादा इम्पैक्ट करेंगे बैटिंग से ठीक है तो सायद है सैम करण को बैटिंग उतनी जल्दी ना मिले तोटली आप मान के चलो ऐस बॉलर ही खेलते हूं नजर आएंगे हाँ बैटिंग अगर कोलाप्स होती है तो सै परफॉर्मेंस एवरेज है कि ग्राफ नीचे ही चला जाएगा हाला कि चार अगर अगर कम्प्लीट बॉलिंग कराए ना दोस्तों अच्छी एकॉनमी के साथ एक दो विकेट निकालेंगे तो परफॉर्मेंस एवरेज तो इसली क्रॉस हो जाएगा लेकिन अगर ग्राफ को ऊ इनको मिल रही है तो इनको आई साइट में रखना और इंपॉर्टेंट मैं अभी लिए नहीं रखूंगा वहीं बात करेंगा आप सिकंदर रजा की तो देखो सिकंदर रजा भी अल्रेडी 143 तक गय हुए है और फिर से उपर जाने मतलब उपर इनका ग्राफ उपर जाने क परफॉर्मस रहती है लेगिन आई प्वे यह अब ग्राफ देख रहा हुए इतना उपर जो इनकी फ्राइस गय है किसकी वजह से गे जो यह वर्ल्ल्ड क्ालिफायर मैचेज होता है ना जोकि जिंबाउम पे छोड़े-चोड़े टीम्स के अगें धैके यह जैसे नामें ने रन बनाये हुए और यहां से इन्होंने विकेट्स वगर भी ले हुए जिसकी वज़े से इनका प्राइस इतना उपर गया लेकिन अभी आप देखो के PSL में इनकी परफॉरमस कैसी रही पूरा का पूरा ग्राफ ही नीचे चला गया तो उस प्रकार से चीज आप समझो कि ह हाँ ठीक है अच्छे प्लेयर हैं बैटिंग बॉलिंग दोनों करते हैं बॉलिंग तो मुस्कील है कि इनको मिले और बैटिंग काफी नीचे मिलेगी हाला कि रंस बना सकते हैं थोड़े बहुत लेकिन आप होई देखोगे परफॉरमस एवरे 64 का है यानि कि बैटिंग बॉ अच्छे बैट्समेन है और प्लेयर आप बोल सकते उधर के टीम से तो इन्हों ने इसे रं बनाए ठीक है अभी मेरा इकलो था मोटो यह है आपको बताने का कि एक बार से देखो कि कैसे यह आई पेल में खेलते हैं अभी बाई करके इनके सेयर्स मत रखो एक आथ दो मैचे टाइम तक दूर रहें तो थोड़ा रिस्की है बट आप यह समझो कि प्लेयर अच्छा है तो हम ऐसा अच्छा ही रहेगा मतलब क्लास है अच्छी स्ट्राइक रेट से बैटिंग कर लेते हैं वो इनको प्राफिट जरूर से दे कर जाएगा पर प्राइस भी कम है यह दो प याद रख लेना आप नोट डाउन भी कर सकते हो ऐसा कुछ वो नहीं है लियाम लिविंग स्टोन और सिखर धावन राइट चार-पांच प्लेयर मैंने यहां से बता दे हैं पंजाब किंग से अब बात करते हैं हम अगले टीम की जो की है कोलकाता नाइट राइडर में सबस पहले तुम मैं बता दू कि जो इनके कैप्टन स्रेय सहीर सायद से ना खेले अगर खेलते तो यह इंपोर्टेंट पिक हो सकते थे क्योंकि प्लेयर अच्छ है और अच्छा परफॉर्म करते हैं लेकिन सायद ना खेले तो देखने वाली बात होगी कि कौन कैप्टन सी करता फिलाल मैं बता दो इंपोर्टन प्लेयर तो देखो वेंकटे सहीर 25 की प्राइस 50 का परफॉर्मेंस एवरेज है अब देखो अगर वेंकटे सहीर ओपन करते हैं तो ही आप इनको वर रिस्क लेना वरना इनको बाई मत करना अगर नीचे बैटिंग करने आते हैं तो यह नेक आप स्पीड से कुछ नहीं करने वाले सामने की टीम्स में ऐसे प्लेयर पड़े हैं जिनकी कैपिलिटी बहुत है तो मैं अभी फिलाल के लोकी फर्गेशन को इंपॉर्टन नहीं रखता हूं बात करें वरुन चक्रवर्ती की 54 का परफॉर्मेंस एवरेज आप इनको जरू और अभी आप अल्टाइम हाई देखो तो 53 के आसपास है मैं तो इनको इनको इस इंपॉर्टेंट पिक रखूंगा लेकिन आप अगर पैसे बसते तो ही इनको बाई करना ठीक है बात करें अंधरे रसल अब देखो स्रेयर नहीं है और अंधरे रसल तब टीम के लिए एक इ देख रहा हूं रसल जो है उतने थमदार प्लेयर एज बैट्समें नहीं रहे गया है बॉलिंग से इनकी बॉलिंग से जो विकेट्स वगरे निकाल रहे है वही अच्छी है बैटिंग की बात करें तो उतनी पाउर्फुल और इंपैक्ट्फुल बैटिंग नहीं रहे गए एक रसल की मैंने टीटेन में भी देखा वहां भी उनकी बल्ला उनका चल नहीं रहा था फिर भी आप ऐसा आईपिल प्लेयर आप इनको ट्राइगर सकते हो मैं इनको मॉडरेट रखूंगा इंपोर्टेंट नहीं रखूंगा फिर भी मैं स्टार लगा देता हूं ताकि तो हो सकता है जिम्मेदारी इनको उपर थोड़ी जादा हो अब देखने वाली बात है कि कैसा टीम और कैसे प्लेइंग लेवन वगर आती है राइट बात करें डेविड वीजा तो डेविड वीजा को एकदम से देखो ओल टाइम लोप है मैं तो सजेस्ट नहीं करूंगा अब ये IPL में बाइटिंग बॉलिंग दोनों कराते हो नजर आएंगे और अब देखो तो हर मैच में कंसिस्टेंटली इन्होंने रन बनाया मतलब सौरी जो गेमी स्कूर एच 66, 52, 63 और इतने से प्रॉफिट तो नई होने वाला अब लिख के ले लो प्रॉफिट जब होग पर कैसा जो रहता है इनका परफॉर्मेस मतलब कैसी इनको मिलती है बैटिंग गॉलिंग कराने को डेविड वीज को इसलिए अभी के लिए इनको छोड़ दो बात करें सारदूल ठाकूर की बात करती है इनको भी चोड़ दो बहुत इनका देखो ग्राफ किस तरीके से रहा फिर भी स्टार लगाता हूँ अगर टॉप और में बैटिंग करने आते हैं मतलब नमबर तीन या चार पर बैटिंग करने आते हैं तो जरूर से बाई करना क्योंकि इनका परफॉर्मेंस एवरेज कम है बैटिंग अच्छी करते हैं लेफ्ट हैं बैट्समैन है मैं सज़ेस करूंगा कि निती सराना भाई कर सकते हैं अभी के लिए देखो तो खेलेंगे तो ही बाई करना अधरवाइस लिए लिए उमें सहाद हो स्टीम सावदीन को चोड़ दो सुनी नरायन की बात करें देखो सुनी नरायन अगर ग्राफ कैसे गया हुआ इनका फिर एक एकदम से में कोई फायदा नहीं मतलब आप देखो ना लास्ट टेन गेम्स मातर बारा परसेंट का प्रोफिट आपको देखने को मिलेगा जिसका कोई मायने नहीं है और परफॉर्मेंस एवरेश 78 का है दोस्तों मतलब ठीक है बालिंग करते हैं अगर चार उपर तो 78 तो हराम से इनक और आपको बात करें अगया देखो मैं आपको बता तो सखी बलासन गयी है देखो ग्राफ कितना राइजिंग मतलब बहुत इंपक्त मतलब जब जबर जस्त ऑल रवंडर है लेकिन उसका एक रिजन है रिजन है कि देखो यह प्लेयर न यह भी स्पेशिफिक टूरनमेंट म और नेशनल टीम के लिए तो जब अरज़स्त परफॉर्म करते हैं लेके लिए लेकिन अभी आई-पिल इंक उपना अच्छा परफॉर्मेस नहीं रहे गया में सञेस्ट महीं गरूँगा लेकिन फिर भी देखते हैं अभर अच्छी बैटिंग ऑडर मैं आते हैं बालिंग कर रहाते हैं तो इनको ले सकते हैं अब यह सबसे बड़ी प्रॉब्लम है ना इनकी अगर एक मैच में बैटिंग नहीं आई ना दोस्तों इतना ज्यादा पर्फॉर्मेंस एवरे जाए कि इनकी प्राइस सीधा कर सीधा नीचे चली जाएगी तो आप इनको सौट भी कर सकते ह तो अगर यह आते हैं तो नीचे बैटिंग करने लोर ओडर में तो इनको सौट पर भी ध्यान रख सकते हूं फिर समय एक बार रिवाइस करा देता हूं फटाक से वीडियो लंबी हो रहे देखो आप नजार रख सकते हो वेंगटे साइयर पर अगर टॉप अगर बैटिंग दो प्लेयर जो कि आप मस्ट बाई करके रख लो बागी अगर ध्यान में रखने की बात करें तो कगी 100 अबाड आप रिस्क ले सकते हो और साथी साथ अबर सेदीप सिंग को बाई कर सकते हो सैम करन भी है यहाँ पर जिनको पर नज़र रख सकते हो तो 3-4 प्लेयर मैंने इंट्रेस्ट है और सब्सक्राइब तो करी लो बाकि इंस्टा वगरा देख लो वहाँ जरूरी है भाई वहाँ पे भी काफी सारी चीज़े जो कॉंट्रेस्ट वगरा जो अप्लिकेशन चलाती है वहाँ भी पोस्ट पोस्ट आते तो वह भी सब चेक करो टेलिग्राम पे तो कर लिए भाई क्योंकि वहाँ पे काफी सारे एक्स्क्रीजे न्यूज अपडेट्स आपको देखने को मिलता रहता है चलाले स्वीटियो में इता है मिलता है कि दो देखने को दो नमाद जाहिंत